हेलो बच्चों, तो आज हम देखेंगे भू आकृति विज्ञान की प्रकृति। कल हमने भू आकृति विज्ञान की परिभाषा पढ़ी थी, आज हम पढ़ेंगे भू आकृति विज्ञान की प्रकृति। प्रकृति मैंने कल आपको थोड़ा सा बता दिया था कि प्रकृति किसे कहते हैं, तो चलिए आज देख लेते हैं कि भू आकृति विज्ञान की प्रकृति कैसी है। भू आकृति विज्ञान की प्रकृति है पृथ्वी पर स्थित उच्चावचों का अध्ययन करना। भू आकृति विज्ञान जो है इसकी प्रकृति है पृथ्वी पर स्थित जितने भी उच्चावच है, उच्चावच कहते हैं उबड़ खाबड़ स्थिति को, जैसे कि ये हो गया मैदान, ये पठार हो गया, ये पहाड़ हो गया, फिर ये नदी हो गई। इस तरह की उबड़ खाबड़ स्थान को, उबड़ खाबड़ स्थलाकृति को कहते हैं उच्चावच। तो भू आकृति विज्ञान की प्रकृति कैसी है? भू आकृति विज्ञान की प्रकृति पृथ्वी पर स्थित उच्चावचों का अध्ययन करना है। और उच्चावच किसे कहते हैं? उबड़ खाबड़ स्थल को। उच्चावच, इसकी परिभाषा भी देख लेते हैं कि उच्चावच की परिभाषा क्या होती है। स्थल मंडल की सतह पर ऊर्ध्वाकार में जो, ऊर्ध्वाकार मतलब एक सीधी रेखा में जो स्थलीय विषमताएं पाई जाती हैं उन्हें उच्चावच कहते हैं। जैसे विशाल पर्वत, छोटे टीले, घाटियां। टीले कहते हैं जैसे कि आपने रेत के छोटे छोटे टीले इस तरह से देखे होंगे, रेगिस्तान में इस तरह से बने हुए रहते थे, इसे कहते हैं टीले। और घाटियां कहते हैं जैसे ये पर्वत है तो ये इसकी चोटी हो गई, और जो इसके नीचे का जो ये भाग आया जिसके बाद फिर एक पर्वत आ गया, तो ये बीच का स्थान हो गया घाटी, और ये हो गया चोटी और ये हो गया घाटी। तो उच्चावच किसे कहते हैं? स्थल मंडल की सतह पर ऊर्ध्वाकार में जो स्थलीय विषमताएं पाई जाती हैं उन्हें उच्चावच कहते हैं, जैसे विशाल पर्वत, छोटे टीले, घाटियां आदि। आकार में विस्तार की दृष्टि से समस्त उच्चावचों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। आकार और विस्तार की दृष्टि से जितने भी उच्चावच हैं उनको तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। प्रथम श्रेणी के उच्चावच, द्वितीय श्रेणी के उच्चावच और तृतीय श्रेणी के उच्चावच। तो हम पहले देख लेते हैं कि प्रथम श्रेणी के उच्चावच किसे कहते हैं। प्रथम श्रेणी के उच्चावच भूतल के प्रमुख या आधारभूत उच्चावचों को इस श्रेणी में रखा जाता है, जैसे महासागरीय तल एवं महाद्वीपीय तल। महाद्वीपों एवं महासागरों की उत्पत्ति, वर्तमान वितरण तथा विकास का अध्ययन प्रथम श्रेणी के उच्चावचों के अंतर्गत किया जाता है।
प्रथम श्रेणी के उच्चावचों में महासागरों और महाद्वीपों का अध्ययन किया जाता है, क्योंकि इसके बाद इसमें विकास कैसे हुआ है, या जो महाद्वीप है, हमारे महाद्वीप में ही ये जो महाद्वीप है तो ये स्थल मंडल है, तो स्थल मंडल में ही पर्वत श्रृंखलाएं बनती हैं, पठार बनते हैं, मैदान होते हैं। या अगर महासागर है तो महासागरों में ही मग्न तट पाए जाते हैं, मग्न ढाल पाए जाते हैं, मैदान पाए जाते हैं। तो इसीलिए क्योंकि महाद्वीपों और महासागरों में ही जितनी भी उच्चावच है उनका निर्माण होता है, उनका विकास होता है, इसीलिए प्रथम श्रेणी के उच्चावच में किस चीज को रखा जाता है? महाद्वीप और महासागरों। और प्रथम श्रेणी के उच्चावचों के अंतर्गत क्या अध्ययन किया जाता है? महाद्वीपों और महासागरों की उत्पत्ति की, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई? तो उत्पत्ति थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूं कि पहले जो पृथ्वी थी तो इसमें ये जितने भी द्वीप दिख रहे हैं ये सब अलग अलग अभी हैं, लेकिन उस वक्त क्या था, जब हमारे महाद्वीप जो थे एक जगह थे तो कुछ इस प्रकार की स्थिति थी। ये हमारी पृथ्वी और ये एक बड़ा सा महाद्वीप था और इस सारे ओर पानी ही पानी था, यानी कि एक बड़ा सा महासागर था और एक बड़ा सा महाद्वीप था। उसके बाद ही ये टूटते टूटते अलग अलग द्वीपों में विभाजित हो गए। तो इन्हीं का वितरण और इनके विकास के बारे में जानना और इनका विकास का ही अध्ययन किया जाता है कि इसमें प्रथम श्रेणी के उच्चावच में। अब देखते हैं द्वितीय श्रेणी के उच्चावच। द्वितीय श्रेणी के उच्चावच में पहला पॉइंट जो है प्रथम श्रेणी के उच्चावचों, यानी कि प्रथम श्रेणी के उच्चावच कौन है? महाद्वीप और महासागरों में पर पृथ्वी के आंतरिक बलों द्वारा निर्मित उच्चावचों को द्वितीय श्रेणी के उच्चावच कहते हैं। आंतरिक बल जो पृथ्वी के अंदर से जो बल लगती है उसे आंतरिक बल कहते हैं। जैसे कि ये पृथ्वी का स्थल है, इसके अंदर से जो बल लग रहा है इसे आंतरिक बल कहते हैं। तो इसके अंदर से क्या क्या बल लग सकता है? भूकंपीय बल लग सकता है, ज्वालामुखी हो सकता है। तो ज्वालामुखी कैसे दबाव बढ़ जाता है तो ज्वालामुखी अंदर से क्या होता है, लावा निकल जाता है। तो लावा के निकलने के कारण यहाँ एक पर्वत का निर्माण हो जाता है। यहाँ जो एक पर्वत का निर्माण हुआ इसे ही द्वितीय श्रेणी के उच्चावच में रखा गया है। तो ये पर्वत का निर्माण किससे कैसे हुआ? ज्वालामुखी उद्गार के कारण। और ज्वालामुखी क्या है? एक आंतरिक बल है।
तो प्रथम श्रेणी के उच्चावचों पर पृथ्वी के आंतरिक बलों यानी कि पृथ्वी के अंतर जो भी बल कार्य करते हैं उनके द्वारा निर्मित उच्चावचों को द्वितीय श्रेणी के उच्चावच कहते हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, झील आदि। पटल विरूपणकारी बलों के कारण इनका निर्माण होता है, अतः इन्हें संरचनात्मक स्थल रूप भी कहते हैं। द्वितीय श्रेणी के उच्चावचों को क्या कहते हैं? संरचनात्मक स्थल रूप भी कहते हैं। भूपृष्ठ पर रचनात्मक एवं विनाशात्मक दोनों ही प्रकार के बल कार्य करते हैं। भूपृष्ठ पर रचनात्मक एवं विनाशात्मक। रचनात्मक मतलब कि पृथ्वी की आंतरिक बल जब कार्य कर रही है, पृथ्वी की आंतरिक बल कार्य कर रही है, इस तरह से है, पृथ्वी के आंतरिक बल कार्य कर रही है, तो मानते ज्वालामुखी उद्गार हुआ, यहाँ से मैग्मा बाहर निकल गया, लावा बाहर निकल गया, तो ये क्या किया, एक पर्वत का निर्माण कर दिया। लेकिन अब यही शुरू होता है अपरदन का कार्य, जो कि क्या है, एक बाह्य बल है जिसे विनाशात्मक बल भी कहते हैं। क्योंकि और अपरदन का एक कारक मान लेते हैं पवन है, तो जब हवाएं चलेंगी तो अपरदन से क्या होता है कि यहाँ से कुछ तोड़ तोड़ कर इसे अपने साथ उड़ा कर ले जाएगी, या फिर अगर नदी बह रही तो नदी अपने साथ इसे बहा कर ले जाएगी। तो जब यहाँ से मैग्मा जब ठंडा होने के बाद जब चट्टान बन जाएगा, तो चट्टान को जब अपरदन बल अपने साथ बहा कर ले जाएगी, या नदी के द्वारा ये बहा के चला जाएगा, तो इसकी ऊंचाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसलिए इसे विनाशात्मक बल कहते हैं। तो भूपृष्ठ पर रचनात्मक यानी कि आंतरिक बल एवं विनाशात्मक यानी कि बाह्य बल दोनों ही प्रकार के बल कार्य करते हैं। द्वितीय श्रेणी के उच्चावचों का निर्माण आंतरिक रचनात्मक बलों से होता है, अतः इन्हें रचनात्मक स्थल रूप कहते हैं। देखिए, जैसे यहाँ पे पर्वत है, यहाँ पठार है, नदी है, मैदान है, पहाड़ियाँ हैं, सागर है, तो ये सब क्या है, द्वितीय श्रेणी के उच्चावच हैं। अब हम देख लेते हैं तृतीय श्रेणी के उच्चावच। तृतीय श्रेणी के उच्चावचों पर विकसित स्थल रूपों को तृतीय श्रेणी के उच्चावच कहते हैं। अब जो द्वितीय श्रेणी के उच्चावच है, इसमें जो भी स्थल रूपों का विकास हो रहा है, जैसे कि पर्वत है, पर्वत में जो भी विकास हो रहा है, नदी है, मैदान है, तो इसमें अब जो भी जो भी स्थलाकृतियां बन रही हैं इन्हें कहते हैं तृतीय श्रेणी के उच्चावच। पहला तो था कि प्रथम श्रेणी के उच्चावच, उसमें हमें क्या पढ़ना था, महाद्वीप और महासागरों के बारे में। द्वितीय श्रेणी के उच्चावच में क्या पढ़ रहे थे कि महाद्वीपों और महासागरों में स्थल किस तरह से स्थलाकृतियां बन रही हैं, कौन कौन से बल कार्य कर रहे हैं। और अब तृतीय श्रेणी के उच्चावच में कि जो स्थलाकृतियां बन चुकी हैं महाद्वीपों में और महासागरों में जो स्थलाकृतियां बन चुकी हैं या जो उच्चावच बन चुके हैं उसमें और विकास हो रहा है और विकसित स्थल रूप बन रहे हैं, उसे कहते हैं तृतीय श्रेणी के उच्चावच। इनका निर्माण मुख्यतः बाह्य बलों से होता है। जो तृतीय श्रेणी के जो उच्चावच होते हैं इनका निर्माण बाह्य बलों से होता है, मतलब अपरदन कार्य से होगा, अपक्षय कार्य से होगा, अपक्षय बल से होगा, निक्षेपण से होगा। उदाहरण प्रवाहित, इनका निर्माण मुख्यतः बाह्य बलों से होता है जो विनाशकारी होते हैं, अतः इन्हें विनाशात्मक स्थल रूप कहते हैं। तृतीय श्रेणी के उच्चावचों को क्या कहते हैं? विनाशात्मक स्थल रूप भी कहते हैं। उदाहरण के लिए प्रवाहित जल, पवन, हिमानी आदि, इन्हें अपरदनकारी बल भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ समझने वाला चीज है कि यहाँ पे आता है वर्ड विनाशात्मक या विनाशकारी बल। जो बाह्य बल होता है तो बाह्य बलों में क्या क्या होता है? अपरदन आता है, अपक्षय आता है और निक्षेपण आता है। सबसे पहला कार्य होता है बाह्य बल में अपक्षय का। कोई भी चीज है, कोई भी स्थलाकृति है या कोई भी चट्टान है, अपनी जगह से टूटना, यानी कि या ये कोई पर्वत है और इसका कोई छोटा सा चट्टान अपनी जगह से टूट गया, इस टूटने को हम कहते हैं अपक्षय। और अगर इस चट्टान को नदी अपने साथ बहा कर ले जा रही है, हवा पवन अपने साथ बहा कर ले जा रही है, हिमानी अपने साथ यानी कि बर्फ अपने साथ बहा कर ले जा रही है, तो उसे कहते हैं अपरदन। और जहां पर बहा के ले जा रही, बहाने के बाद जहां पे ये छोड़ रही है, जहां पे इसे रख रही, जहां इसका जमाव कर रही है, उसे कहते हैं निक्षेपण। अपक्षय कहते हैं अपनी जगह से टूटना, अपरदन कहते हैं एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, और निक्षेपण कहते हैं जो भी चीज अपरदन कार्य से जो भी चीज आई है, अपरदन बल से जो छूटी हुई चीज है, उसे कहते हैं निक्षेपण।
जैसे कि मान लेते हैं कि कोई पर्वत है, कोई पर्वत श्रृंखला है, यहाँ से नदी निकलती है, ठीक, और नदी जब बहेगी, उस पर्वत से जब नदी बहेगी तो चट्टानों से वह टकराएगी। टकराने के पश्चात क्या होगा कि वो चट्टानें क्या होंगी, टूटेंगी। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, अपक्षय हो रहा है। उसके बाद टूटने के बाद वो चट्टानें वहीं पे नहीं रहेंगी, बल्कि नदी के साथ बहती चली जाएंगी। तो नदी के साथ उस चट्टान का बहना क्या कहलाया, अपरदन। और जहाँ पे वो चट्टान रुका, जहाँ पे वो चट्टान का जमा हुआ, जहाँ पे वो रुक गया, उसे कहते हैं निक्षेपण। और अब अगर ये चट्टान यहाँ पे रुक गया तो यहाँ एक नई स्थलाकृति बन गई है, तो इसे ही कहते हैं निक्षेपण। इसलिए इसे विनाशकारी बल भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो पर्वत बना हुआ था तो अपरदन कार्य से क्या होता है कि इसकी ऊंचाई तो कम हो जाती है, इसका विनाश हो रहा है, इसलिए इसे विनाशकारी बल भी कहते हैं। इनसे निर्मित एवं विकसित विभिन्न स्थलाकृतियां तृतीय श्रेणी के उच्चावच या स्थल रूप कहलाते हैं। विभिन्न प्रकार की घाटियां, तटबंध, चोटियां, ढाल, हिमोढ़, एस्कर, बालू का स्तूप, पुलिन आदि का निर्माण अपरदन व निक्षेपण से होता है। अब देखिए जैसे यहाँ हिमनद है, हिमनद में क्या होता है, सिर्फ बर्फ ही बर्फ होता है। जब ये बर्फ पिघलेगी तो ये नदी के तो ये बहेगी। मानते इधर से भी एक नदी निकल रही है और इधर से भी एक नदी निकल रही है, तो यहाँ क्या हो रहा है, अपरदन कार्य हो रहा है। और फिर ये एक जगह जम रही है तो ये किस चीज़ का निर्माण कर रही है, झील का निर्माण कर रही है। और यहाँ पे जो घाटी है, वैली है, इसको मैं आप लोगों को अच्छे से समझा देती हूँ। देखिए यहाँ हिमनद है, यहाँ से बर्फ पिघला और इधर से भी बर्फ पिघला, नदी का रूप ले लिया। नदी जहाँ पे जाके जमी वो हो गया झील। यहाँ से ज्वालामुखी उद्गार हुआ, पर्वत श्रृंखलाएं हैं, पठार है, घाटी है, रेगिस्तान है, नदी है। नदी का जहाँ पे एंड होता है उसे डेल्टा कहते हैं। खाड़ी है, यानी कि जो भी पानी, जो भी जल होता है महासागरों या झीलों के द्वारा जो भी स्थलों में आ जाता है, स्थल में प्रवेश कर जाता है। जैसे यहाँ पे जल है तो ये स्थल में प्रवेश कर रहा है इस रास्ते से, तो इसे कहते हैं खाड़ी।
फिर ये हो गया जल डमरू। तो जल डमरू किसे कहते हैं, ये बहुत अच्छा टॉपिक और बहुत बड़ा टॉपिक है कि जल डमरू और जल संधि किसे कहते हैं। बहुत से बच्चों को ये चीज़ पता नहीं होता है कि जल डमरू और जल संधि किसे कहते हैं। जल डमरू कहते हैं कोई भी छोटे छोटे सागरों को मिलाने वाली जो पतला सा रास्ता होता है, जैसे कि कोई भी छोटा सा सागर है, इन दोनों को जो मिलाने वाला जो पतला सा रास्ता होता है सिर्फ जल डमरू कहते हैं, छोटा सागर। और जो बड़ा बड़ा सागर होता है, बड़े बड़े सागरों को मिलाने वाली जो पतला रास्ता होता है उसे जल संधि कहते हैं। बड़े सागरों को मिलाने वाला रास्ता कहलाता है जल संधि, छोटे सागरों को मिलाने वाला रास्ता कहलाता है जल डमरू। उसके बाद यहाँ घाटी, बेसिन, पठार है, घाटी, रेगिस्तान, जिनको बहुत से बच्चों को कंफ्यूजन होता है घाटी किसे कहते हैं, झील किसे कहते हैं। और एक प्रायद्वीप है। प्रायद्वीप कहते हैं जो भी द्वीप यानी कि जो भी स्थल भाग है वो तीन ओर पानी से घिरा हुआ हो, यानी कि इस साइड से, इस साइड से और नीचे से पानी से घिरा हुआ हो, उसे प्रायद्वीप कहते हैं। द्वीप जो चारों ओर पानी से घिरा हो उसे द्वीप कहते हैं। और द्वीप समूह जहाँ पे कई द्वीप एक जगह पे थोड़ी थोड़ी दूरी पर एक जगह पे स्थित होते हैं उसे द्वीप समूह कहते हैं। तो मैं थोड़ा आप लोगों को बता दूं, ये हालांकि हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन थोड़ी सी जानकारी के लिए कि आप लोगों को कहीं पे कुछ कंफ्यूजन ना हो इसलिए बता देते हैं कि घाटी किसे कहते हैं। वैली, बहुत से घाटियां होती है इसलिए इसका नाम मैंने लिख दिया इंग्लिश में वैली। घाटी एक लंबा निचला क्षेत्र है, यानी कि वैली एक लंबा और निचला क्षेत्र है जो अक्सर पहाड़ियों या पहाड़ों के बीच चलता है, जिसमें आमतौर पर एक नदी या धारा एक छोर से दूसरे छोर तक चलती है। जैसे यहाँ पे मैंने चित्र बनाया था तो यहाँ पे पहाड़ है, दोनों ओर पहाड़ है और यहाँ से एक नदी है जो यहाँ से इसका एक छोर है और ये कहाँ जा रही है, यहाँ पे आके रुक रही है, ये इसका दूसरा छोर, तो एक छोर से दूसरे छोर तक जा रही है। और यहाँ पे जो क्षेत्र है इसे ही कहते हैं घाटी। अब झील किसे कहते हैं? झील पानी का एक बॉडी है जो भूमि से घिरा हुआ होता है, चारों ओर भूमि से क्या होता है, घिरा हुआ होता है। यहाँ पे से नदी आ रही, इधर भी भूमि है, इधर भूमि, इधर सभी तरफ क्या होती है, भूमि होती है और बीच में पानी जमा हुआ होता है, उसे कहते हैं क्या, झील। पठार बहुत से बच्चों को नहीं पता होता है कि पठार किसे कहते हैं। तो धरातल का विशिष्ट स्थल रूप जो अपने आसपास की जमीन से पर्याप्त ऊंचा होता है, यानी कि ज्यादा ऊंचा नहीं होता है, पर्याप्त ऊंचा होता है और इसका ऊपरी भाग चौड़ा चौड़ा और सपाट होता है, यानी कि सीधा होता है, बिल्कुल प्लेन होता है। चौड़ा होता है इसका ऊपरी भाग और सीधा होता है, इसे ही क्या कहते हैं? पठार। क्योंकि पर्वतों का क्या होता है, ऊपर का भाग क्या होता है, नुकीला होता है, इस तरह से होता है पर्वतों का। लेकिन पहाड़ों का क्या होता है, पठारों का क्या होता है, इस तरह से चौड़ा होता है और सीधा होता है। और ये धरातल से ज़्यादा ऊंचा नहीं होता है, पर्याप्त ऊंचा ही रहता है, इसे पठार कहते हैं। तो जो भी हमने पढ़ा इसे चलिए फिर से रिवीजन कर लेते हैं कि हमने शुरू से क्या पढ़ा। तो भू आकृति विज्ञान की प्रकृति हमने पढ़ी। भू आकृति विज्ञान की प्रकृति पृथ्वी पर स्थित उच्चावचों का अध्ययन करना है। उच्चावच किसे कहते हैं? स्थलमंडल की सतह पर ऊर्ध्वाकार में जो स्थलीय विषमताएं पाई जाती हैं उन्हें उच्चावच कहते हैं, जैसे विशाल पर्वत, छोटे टीले, घाटियां आदि। आकार एवं विस्तार की दृष्टि से समस्त उच्चावचों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। प्रथम श्रेणी के उच्चावच, द्वितीय श्रेणी के उच्चावच और तृतीय श्रेणी के उच्चावच। प्रथम श्रेणी के उच्चावच भूतल के प्रमुख या आधारभूत उच्चावचों को इस श्रेणी में रखा जाता है, जैसे महासागरीय तल एवं महाद्वीपीय तल। महाद्वीपों एवं महासागरों की उत्पत्ति, वर्तमान वितरण तथा विकास का अध्ययन प्रथम श्रेणी के उच्चावचों के अंतर्गत किया जाता है। द्वितीय श्रेणी के उच्चावच कौन से होते हैं? प्रथम श्रेणी के उच्चावचों पर पृथ्वी के आंतरिक बलों द्वारा निर्मित उच्चावचों को द्वितीय श्रेणी के उच्चावच कहते हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, झील आदि। पटल विरूपणकारी बलों के कारण इनका निर्माण होता है, अतः इन्हें संरचनात्मक स्थल रूप भी कहते हैं। भूपृष्ठ पर रचनात्मक एवं विनाशात्मक दोनों ही प्रकार के बल कार्य करते हैं। द्वितीय श्रेणी के उच्चावचों का निर्माण आंतरिक रचनात्मक बलों से होता है, अतः इन्हें रचनात्मक स्थल रूप कहते हैं। तृतीय श्रेणी के उच्चावच, द्वितीय श्रेणी के उच्चावचों पर विकसित स्थल रूपों को तृतीय श्रेणी के उच्चावच कहते हैं। इनका निर्माण मुख्यतः बाह्य बलों से होता है जो विनाशकारी होते हैं, अतः इन्हें विनाशात्मक स्थल रूप कहते हैं। उदाहरण के लिए प्रवाहित जल है, पवन, हिमानी आदि। इन्हें अपरदनकारी बल भी कहते हैं। इनसे निर्मित एवं विकसित स्थलाकृतियां तृतीय श्रेणी के उच्चावच कहलाते हैं। तो ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.